सो हे नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक और नई वीडियो में स्वागत है। एंड आज की वीडियो में यहाँ पे हम करने वाले हैं Mi 10i का Charging Test. यहाँ पे Mi 10i में आपको 4820 mAh की बैटरी देखने को मिलती है, साथ ही साथ 33 वॉट का Charger in the box इसमें आपको देखने के लिए मिलता है। तो आज इसी में चार्ज करके देखेंगे कि कितना टाइम इसको लगता है फुल चार्ज होने में। स्नैपड्रैगन के 750G के प्रोसेसर के साथ 5G ये आपको देखने के लिए मिलता है। तो चलो बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन जरूर से दबा देना। एंड इसकी मैंने यहाँ पे क्विक इंप्रेशन Unboxing वीडियो भी डाली है, अगर आपने नहीं देखी है तो लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके आप वो भी चेकआउट कर सकते हो। तो चलो आओ जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस Charging Test को। तो यहाँ पे हमारी स्टॉप वॉच भी रेडी है, तो चलो इसको कर लेते हैं कनेक्ट स्टार्ट, और यहाँ पे हो जाता है ये भी स्टार्ट। देखते हैं कितना टाइम लगेगा इसको पहले ऑन होने में। अभी तो पूरी तरीके से ये डेड है, उसके बाद इसको हम ऑन करके यहाँ पे चार्ज करेंगे। सो, यहाँ पे आप देखोगे ऑलमोस्ट 4-5 मिनट होने वाले हैं एंड यहाँ पे इसको हम ऑन करके देख लेते हैं कितना यहाँ पे ये चार्ज हुआ है। काफी कूल 5G animation भी आपको इसमें मिलता है MIUI का। यहाँ पे फोन फाइनली बूट अप हो गया है और 11% चार्जिंग यहाँ पे 5 मिनट के अंदर हो गई है जब ये ऑफ था। अब यहाँ पे हम इसको ऑन करके रखते हैं और मेरा वाईफाई बस कनेक्टेड है और कोई भी चीज़ इसके अंदर कनेक्टेड नहीं रहेगी। और देखते हैं कि कितना टाइम इसको अब लेता है फुल चार्ज होने में। साथ ही साथ अगर ओवर हीट वगैरह होता है तो उसके बारे में भी आपको ज़रूर से मैं बताऊंगा। और बैक कवर मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ, डायरेक्टली यहाँ पे ये चार्ज हो रहा है। एंड गाइज यहाँ पे काफ़ी इंप्रेसिव चार्जिंग आपको देखने के लिए इसके अंदर मिलती है। एंड अगर आप देखोगे 23 मिनट्स के अंदर ही 50% यहाँ पे चार्ज हो गया है। काफी इंप्रेसिव चार्जिंग आप यहाँ पे देख सकते हो। ऑलरेडी 51% पे आ गया है 23 मिनट में, हाफ एन आवर से भी कम समय में आपको 51 पे मिल जाता है। तो I guess एक घंटे में फुल तो चार्ज यहाँ पे कर ही देगा, तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। लेकिन अगर बात करें हीटिंग वगैरह हुई है कि नहीं, तो अगर आप टेम्परेचर देखोगे तो, अ, 40, 42 तक ही गया है, इससे ऊपर टेम्परेचर अभी तक नहीं गया है। तो एक अच्छी चीज़ है कि ज़्यादा ओवर हीट नहीं हो रहा है। और ये भी काफ़ी सही चीज़ है कि सुपर फास्ट यहाँ पे आपकी ये चार्जिंग देखने के लिए मिल रही है। तो देखते हैं कितने दिन में आपको फुल चार्ज होता है ये। सो, यहाँ पे फोन फाइनली चार्ज हो गया है, करीबन एकदम ऑलमोस्ट यार एक घंटा लगा है और 32 सेकंड आप देख सकते हो यहाँ पे टाइम हुआ है। लेकिन पूरा 100% चार्ज इसको होने में 1 आवर आपको देखने के लिए लगेगा और काफ़ी फास्ट चार्ज हुआ है यार। लिटरली अभी तक का सबसे सही चार्ज होने वाला मैं कहूँगा Xiaomi का डिवाइस मेरे हाथ में आया है जो अभी देखने के लिए मिलता है। लेकिन सही है यार, चार्जिंग काफ़ी सही हुई और देखो कोई हीटिंग वगैरह भी इस टाइम पे बिल्कुल भी नहीं हुई। तो चार्जिंग के मामले में काफ़ी सही कहूँगा मैं, यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है। कहीं भी हीट नहीं हुआ, 42 से ऊपर बिल्कुल भी नहीं गया, नीचे जाते जाते 31 तक आ गया था आराम से आप देखोगे। और ये हमने स्टार्ट किया था 1729 पे और यहाँ पे खत्म हुआ है आपको 1822 पे। तो ये काफी इंप्रेसिव चार्जिंग मुझे लगी यार, यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलती है और काफी सही यहाँ पे मिल जाता है। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही, और भी वीडियो आपके लिए जल्दी से जल्दी लेके आने की कोशिश करूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर देना और मिलता हूँ वीडियो में, तब तक के लिए till then take care, bye bye, see you next video.